हलो गाइज वेलकम टू वाइटिया टेक तो वीवो जेड वन प्रो यहां पर ओफिशिली कनफिर्म कर दिया गया है फिलिप कार्ट पर भी और वीवो की तरफ से भी कि यह डिवाइस इंडिया में बहुती जल्द रलीस होने वाला है दोस्तो इसमें आपको snapdragon का 712 processor के साथ 32 megapixel का selfie camera in display fingerprint sensor तो नहीं पर इसमें आपको punch hole display देखने को मिलने वाली है तो दोस्तो आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं सारी जानकारी इस device के बारे में कि इसकी confirmed specification क्या है इसके variant क्या क्या होने वाले है इसकी pricing क्या होने वाली है और ये इंडिया में कब तक ररीस हो सकता है और आप इस device को किस तरह से खरीद पाएंगे तो दोस्तो ये सारी information के लिए आपने आज की हमारी वीडियो शूर से लेकर अंत तक ज़रूर देखनी है तभी आपको सारी जानकारी हो पाएगी और दोस्तो अगर आपने हमारा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो please कर लीजेगा और bell का icon भी दबा दीजेगा ताकि हमारी आ लिए लसीडी स्क्रीन बात करें यहां पर डिजाइन की तो आपको यहां पर जो इसकी बिल्ड क्वालिटी होने वाली है यहां पर होने वाली है पॉली कार्बनेट की आपको यहां पर हेड़फोन जैक भी देखने को मिलेगा और आपको जो fingerprint sensor है वो पीछे की तरफ देखन को मिलने वाला है बात करें यहां पर cameras की तो आपको यहां पर triple cameras पीछे की तरफ देखने को मिलेंगे primary sensor होने वाला है 16MP का दूसरा wide angle camera होगा वो होगा 8MP का और तीसरा होगा 2MP का वो help करेगा आपके portrait shot लेने के लिए तो बात करें यहां पर selfie camera की तो आपको यहां पर मिलने व दोस्तों यहां पर आपको snapdragon 710 या snapdragon 712 processor देखने को मिलने वाला है तो अगर हम यहां पर बात करें battery life की तो आपको यहां पर 5000 mh की battery देखने को मिलेगी जिसमें आपको 18 watt का fast charger डिबे में ही मिलेगा तो यहां पर बात करें OS की तो आपको यहां पर fun OS देखने को मिलेगा जो रन करेगा Android 9.0 Pi पर इसमें आपको जहां वो headphone jack की भी support देखने को मिलेगी तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं यहां पर variants pricing and India release date की तो दोस्तों इसका पहला variant होने वाला है 4GB RAM with 64GB storage उसकी price होने वाली है 15,000 रुपे के करीब दूसरा variant होगा 6GB RAM with 64GB storage उसकी price होने वाली है 16, रुपे के करीब और तीसरा variant होगा 6GB RAM with 128GB storage उसकी price होने वाली है 18,000 रुपे के करीब तो दोस्तों यह जो device है वो इंडिया में जून के महीने में release कर दिया जाएगा यनकी launch event में दिखा दिया जाएगा और दोस्तों यहां पर अगर हम बात करें इसकी online and offline sale की तो दोस्तों यह smartphone आपको flip card पर ही देखने को मिलेगा यनकी offline आपको यह smartphone देखने को नहीं मिलेगा आप इसे offline नहीं खरीद पाएंगे हम आशा करते हैं कि आपको हमारी यह video पसंद आई होगी तो दोस्तों अभी के लिए अलविदा हम मिलेंगे अगली video में हम आशा करते हैं कि आपका जो दिन है वो मंगल में हो